नमस्कार सभी भाई बैनों का स्वागत है आज आपको मालूम है कि मैं यह आप देख रहे हैं खबर हैं जो बहुत सारी खबरे हम आपको बताने वाले हैं आज किसी कारण बस लाइब नहीं आ पाया लेकिन हमने आपका समय जो है जाया नहीं जाने दिया और आपको जो है खब एक से हम जिस तरीके से लाइब जुड़ते हैं बारा जुड़ते रहेंगे तो चलिए आज की ख़वरे देख लिजे उत्तर प्रदेस में देखिए आपको मालम हुआ कि आगन बारी वाग में अभी कुछ जनपदों भरतियां चल रही है और ऐसे में देखिए बिरुजगारी का आलम इतना ज्यादा है कि बिरुजगारी से परिशान होकर युवाओं की मजबूरी का आलम यह हो गया है कि बी टेक, एम टेक और एम बीए करने वाली मैलाएं और युबतियां भी आगन बारी कारकरतापत के लिए आवेदन कर रही हैं आपको बता दे इसका खुलासा आ अच्छी के युगता 10 से रखी गई है और मान्दे सेवा अधारित है बाकी बेतन तो आपको पता ही जबकि साहिका के लिए भी जो है नियूंतम युगता 8 रखी गई है और बेतन भी कितना कम है इसके बाबजूद भी आपको बता दे जनपद में 923 आवेदन जो है विज् से अधिक आई 500 से अधिक आवेदन MBA करने वालों के भी हैं तो ये खबर आपको बता दे इलाबाद उत्तर प्रिदेश की प्रियागराज इलावास से समझा जा सकता है कि मतलब कितने ज़्यादा पड़े लेके मेलाएं भी जो है आवेदन कर रहे हैं आपको बता दे बिवा साथ के राजेंद त्रिपार्टी ने बताया कि आगन बारी कारकत्री के लिए वी टेग, एम टेग, एम बीए पास लोगों के तमाम आवेदन आए हैं आकरी दिन अब तक 18,000 आवेदन विवाग के पास आ चुके हैं और से इस आई आवेदनों की स्कूरूटिनी की जा रही हैं तो यह उत्तर प्रिदेश के प्रियागरा से खबर थी अब देखिए आप लोगों का जो है बेतर संबंदी समस्यां काफी हैं क्योंकि उत्तर प्रिदेश में केन सरकार और रास सरकार का अलग अलग बेतर नाता है लेकि रास सरकार का हिस्सा जो है नहीं आया है इसको ल मारे खबर निकलकर आ रही है आपको बता देकि केंसर का बेतन इसलिए लिए टर्तिक पोड कीर आप पर जो है काम चाल ऑघा इसका मतलब क्या हुआ कि सरकार सरकIA obtॉ चाहिए त्ब हुग्तरें करेंगी काम करेंगी डीकर पकाम हिजिए को लेकर फीडिंग प्रिदेश अकेला ऐसा राज नहीं होगा कि जहां पर केंसरकार का हिस्सा नहीं आया और भी कई राज होंगे जैसे की बिहार हो गया हिमाचल हो गया जारकंड हो गया मद्ध प्रिदेश हो गया या फिर और भी अन्राज वो आप कमेंटर बताईए लेकिन मैं आपको बता जाता जो आगन बड़ी कर्मी डाटा भेज रही है या फिर सभी नाम जब तक फीड नहीं हो जाते चुकि आपको मालूम होना चाहिए कि केंसरकार की युजना है जो पोसा ट्रेकर आया जिस पर आप लोग काम करते केंसरकार द्वारा तैयार किया गया है और इसी कार से कें पूरी नहीं होती तब तक जो है आपका केंसरकार की और से बेतन पैसा लटका रहेगा तो आयोग आप लोग समझ गए होगी कि आभी तक जो है आपका केंसरकार का हिस्सा क्यों लटका है और राज सरकार में ऐसा नहीं होता राज सरकार का हिस्सा सभी राज्यों में अपना बड़ी सेवकाओं ने विभागी मंत्री जो है इनको लंबित मांदे बुक्तान को लेकर एक ग्यापन सौपा है और अपनी जो है समस्य बताईए तो जारखंड में भी स्थितिया अच्छी नहीं है जसकी तस हालात है और मुक्र सचिव दौरा बिवाग को 25 मई तक सभी सेवक का बितरन अब फिर से जो है सुरू होगा और इस बार दो परियोजनाओं के बच्चों को पोसाहर के रूप में बिटामिक्स जो है दिया जाएगा मुसरी सदर और बोच्छा परियोजना का इसके लिए चैन कर लिया गया है आईसीडियस निदे साले के पोसाहर प्रवारी अतकारी ने डीप्यो को पत्र लिखा है और इस रेडी टू इट फूट आपूर्ति से संबंदित मांग पत्र पर जीब का को अपलब्द कराने के लिए कहा गया है जिले में तीसरी बार बिटामिक्स वितरन सुरू किया जाना है इससे पहले बिटामिक्स की गुरवत्ता प काफी आगन बाड़ी कर्मियों द्वारा पूछा जा रहा है कि आखिर का केंद्रों का किराया क्यों लटका हुआ है और कब तक आएगा चूकि आपको मालूम है कि ग्रामीर हो या फिर सहरी छेत्रों में तो जाहतर आगन बाड़ी केंद्रों खुद के भवबन लेकि सहरी काफी है चैतरों के आगन बाड़ी करमियों काफी का परिसान है चूकि आपको मालूम है क्योंगा जो आता था किराया नहीं आए उन्हें हा रहा है उतक जो बताना चाहूं कि जो आपको बता दें जन्पद के अतकारी होते हैं जलाकारी कामतकारी ये पत्र लिखते हैं सरकार को और सरकार को पत्र लिखते हैं फिर सरकार से किराय की मांग करते हैं बहुत सारे जलाकारी कामतकारी इस बारे में ही लहावाली करते हैं और जन्पद इस तरह से जब पत्र नहीं जाएगा मांग नहीं होगी किराय की तो सासन जो है जायर सी बात है किराया नहीं देगा और आपको मालूम होना चाहिए कि मतलब मांग ऐसे ही नहीं होती है उसके लिए बकायदा पूरा नियम कायदा होता है सरकारी जो नियम होते हैं वो सब पालन किये जाते हैं लेकिन जब तर जिला कारकरमतकारी द्वारा मांग नहीं की जाएगी तो जनपन में किराय का भुक्तान सासन नहीं करेगा और सासन भुक्तान नहीं करेगा तो जाहिसी बात है आपके आकाउंट में भी पैसा नहीं आएगा अब आप लोग क्या करने हैं क्या करें बड़ा गंबीर सवाल है आप लोग कुछ नहीं करना अपने जलाकारकामतकारी को एक प्राथना पत्र देना है मांग पत्र देना मतलब अपनी जो समस्या वो आपको बतानी हो सकता है कई लोग जब समस्या बताएंगी तो निश्चित तौर पर समस्या का समधन होग और जलाकारकामतकारी को ही आपको पहले समस्या अपनी बतानी सी डीप्यों बगेरा को ना बताएं सीधे डारेक्ट तोर पर डीप्यों होते हैं जलाकारकामतकारी होते हैं इनको बताएं और एक लिखेत में जो अपना मांग पत्र बताएं उनको फलाना फलाना समय से आपक कर्मियों को भुगतना पड़ता है तो आप हमें कमेंट बताइए कि किस किस जनपदों का जो है किराया बगाया पड़ा हुआ है किस जनपदों का भुक्तान हो गया वो सब आप कमेंट बताइए तो यहाँ पर एक बड़ी जानकारी हमने आपको दो एहम जानकारियां दी जो उत्तर प्रदेश से जुड़ी हुई थी एक तो आपका बेतन जो है मानते जो है क्यों लटका हुआ है इसका सवाल का जवाब मैंने आपको दिया और इसी के साथ एक समस्थे आती जो केंद की केंद का किराया कैसे आता है क्या लटका है इसको लेकर भी जानकारी दी दोनों भ आयोब आपको समझ में आ गया हो लाइक कर दीजिए सेयर कर दीजिए चैलों को सक्सक्राइब करके बेल को दबालेजी हर अपडेट आपको रोजाना मिलती रहे तो कल फिर से मिलेंगी बाराब जी और लाइब में बहुत बहुत धन्वास सभी लोगों का नमस्कार